रंग गोरा करने का तरीका या गोरा हुने का तरीका वो भी कुदरती गोरा अगर आपकी तवचा काली या सावली है चेहरे पर किलमुहासे और छाया है और यदि आप गोरा हुने के उपाए या गोरा हुने का तरीका खोज रहे है तो हो सकता है कि आपने बहुत से बाजारी क कॉस्मेटिक प्रोडक्ट का इस्तिमाल करके देख लिया है। पर फिर भी आपको मान मुताबिक उन प्रोडक्ट्स का परिणाम नहीं मिला है क्योंकि कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स का इज दो जोर्दार होता है लेकिन इन प्रोडक्ट्स में इस्तिमाल किये जाने वाले केमि आपकी त्वचा को फाइदा कम तथा नुकसान ज्यादा पनहुचा देते हैं. यदि ऐसा है तो इस आर्टिकल में दिये टिप्स का इस्तमाल जरूर करें क्योंकि इस लेक में रंग गोरा करने का तरीका बताए जाने वाले सभी टिप्स प्राकृतिक और आजमाई हुए हैं. निम्बू निम्बू सावली त्वचा की रंगद निखार कर रंग गोरा करने के लिए बहुत ही कारगव उपाए हैं. इसमें एसिडिक प्रॉपर्टीज होती है जो त्वचा से डेट सल्स हटा कर नए सल्स लाने में मदद करती हैं. निम्बू के रसका इस्तमाल करने से च साव गोरा तथा दाग धबे रहित बना देता है. प्रयोग की विधी एक ताजा निम्बू का रस कटोरी में निकाल ले. अब इस रस में रूई भिगो कर अपने चेहरे पर अच्छी तरह से लगा ले. इस रस को कम से कम एक घंटे से ज्यादा लगा रहने दे. फिर ठंडे सेंसिटव हैं या आपको नीम्बू से अलजी है तो आप इस सुपाई को न करें. हल्दी हल्दी का उपयोग प्राचीन समय से ही रंग गोरा करने के लिए किया जाता है. इसमें एंटी बेक्ट्रियल गुण होते है और यह हमारी स्किन पर प्राकृतिक ब्लीच का काम करता ह यह त्वचा में नए को लाकर त्वचा को नई चमक तथा गुराई प्रदान करता है. हल्दी का नियमित इस्तमाल चेहरे को गुरा तथा दागरहिद बना देता है. प्रयोग की विधी, दो चमच हल्दी का पाउर एक पुका हुआ किला और एक चमच शहद को अच्छी तर अपने चेहरे पर लगा कर सूखने के लिए छोड़ दे. जब यह पेस्ट पूरी तरह से सुख जाए तो हलके हाथों से मसास कर इसे चेहरे से हटा ले. फिर साफ पानी से अपने चेहरे को धोले. इस उपाई को सब्ताव में कम से कम तीन बार अवश्य करे. यह एक बहुत ह करना स्वास्थे के लिए फाइदे मन्द तो होता ही है. साथ ही साथ आप इसका इस्तमाल गोरा होने के लिए भी कर सकते है. दही आपकी तवचा की मृत कोशिका को हटा कर नई कोशिका लाने में मदद करता है. जिस कारण आपकी तवचा गोरी हो जाएगी. यह ना सिर्फ आपको गोरा बनता है बाल की यहाँ आपकी तवचा को कुद्रती चमक और कोमलता भी प्रदान करता है. प्रयोग की विद्धी. तीन चमच दही में एक चमच नींबू का रस मिला कर अच्छी तरह से फैन खले. अब इस पेस्ट को आधे घंटे के लिए फ्रीज में रखते तीस मिनिट बाद इस पेस्ट को पूरे चेहरे पर लगा कर सूखने दे. जब यहाँ पेस्ट पूरी तरह से सूखे जाए तो ठंडे पानी से इसे धोले. इस उपचार को सब्ताह में दो से तीन बार जरूर करे. इसके नियमित इस्तमाल से कुछ ही दिनों में आपकी सावल प्रयोग की विधी तीन चमच दूद में एक चमच शहद को अच्छी तरह से मिला ले. अब इस मिश्रण को पूरे चेहरे पर लगा कर सूखने के लिए छोड़ दे. जब यह मिश्रण पूरी तरह से सुख जाए तब साफ पानी से चेहरे को धोले. चेहरा होने के 15 मिनिट के बाद 4 चमच दू जल्ट दे सकता है. इसलिक में दिये गए हुए गोरा हुने का तरीका का इस्तमाल करके आप जल्द ही गोरी तवचा पा सकते हैं. लेकिन साथ ही साथ आपको खान पान में भी परहे चेहरे.